है लो सुपर इन्वेस्टर्स आज भी अपर शर्की लगाए और आज बहुत ही जयादा स्ट्रॉंग लगाए स्ट्रॉंग क्यों कहते हैं हम लोग अपरश fluct को कि जब उसमें वॉल्यूम का मोता है उसको स्ट्रॉंग कहते हैं ना की वॉल्यूम के साथ हुआ तो उसको circuit को अच्छा नहीं कहते है कम volume में upper circuit लगना मतलब काफी strong buying है ये indication होता है कोई भी शहर में तो आज एकदम ये strong upper circuit लगा, खुलते बराबर upper circuit में गया, तो ये काफी धमाकेदार बात है और आपको मैं इस वीडियो में एक धमाका अपडेट देने वाला हूँ, जिसको सुनकर आप काफी खुश होंगे क्योंकि ब्राइट काउं ग्रूप में positive बात आज कल दुनना मुश्किल हो गया है, बट हम research करते हैं, हमारी team research करती है, और आपके लिए लाती है धमाकेदार update जो कि ब्राइट काउं ग्रूप के बारे में सब बाते आपको बता होना जरूरी है अगर आप ब्राइट काउं ग्रूप में invest करते हो या उसका research करते हो ब्राइट काउं ग्रूप का धमाका update बताने के पहले आपको बता दू अगर आपको चाहिए jackpot share या आप चाहते हो आपका portfolio हमारे team handle करें तो उसके लिए whatsapp करके पूछ सकते हो 954585 0000 इस number पर कि दोनों service के लिए आपको कोई भी advance payment देने की जरूप नहीं है friends brightcon group आज आप पहुचा 16 rupees 70 पैसे पर और आज volume काफी कम हुआ NACBase से मिला कर only 34 lakh shares का volume हुआ है तो कम volume होना यह काफी positive बात है और जब मार्केट बंद होने को आया था तब भी BACNAC मिला कर करीब करीब तीन करोड़ shares buying के लिए लगे वे थे यह भी काफी positive indication है मतलब हमारा जो target है कि 18 rupees तक यह first target है इसको cross किया तो 21, 24, 27 तो यह 18 rupees को cross करना काफी important है तो यह बड़ा hurdle पार होते वे देखने को मिलेगा कल तो नहीं पर Monday को यह hurdle पार होते वे हमें देखने को मिल सकता है डिलोरी percentage भी आज थी 100% क्योंकि अपर सकेट में ही था तो डिलोरी पुरी उठाई गई कोई भी हिलने डूलने को मौका मिला नहीं प्राइट काउं ग्रूप के कोई भी operator को सीधा अपर सकेट में जा पहुचा और आज AMO order तो कमाल की है 37,40,000 shares की AMO order लगी भी है तो यह भी काफी बड़ी बात है कि share उपर जा रहा है तो AMO order घटने के जगा बढ़ रही है तो यह भी काफी positive बात है अब मैं आपको बताता हूँ धमाकेदार update क्या है धमाकेदार update यह है फ्रेंड्स की हम लोग Brightcom Group का देखते है कि company के जो company जो बोलती है या कि हमारे पास इतने publishers है इतने resellers है इतने advertisers है यह सही है कि गलत है ऐसे काफी मन में विचार आते है यह सब ग कि यह सब सही है यह dummy है फेक है बट यह समझो management कुछ भी fabricate कर सकती है बट एक third party जैसे हम लोग कुछ घड़ा होता है तो हम कोट में जाते है वैसे ही अगर हमें प्रैकाउं बोल रहा है कुछ बात हैं सही है हमें लग रही गलत है तो हमने उसमें research करना ची है और दिखना ची है कि वो जो बोल रहा है वो सच बोल रहा है या जूर बोल रहा है तो USA की एक website है जो totally advertisement सेक्टर पे digital ad tech पे ही काम करती है वो website पर हमें ब्रैट कॉम रूप का data अगर हम लोग compare करें दो साल में क्या progress हुई है तो देखकर हमें यकीन आ जाता है कि ब्रैट कॉम रूप का जो progress ह है wall paper नहीं है real में है क्योंकि यह जो website है इसको कोई fabricate नहीं कर सकता है क्योंकि इसमें से ब्रैट कॉम रूप ही नहीं है उसमें Google है नेटफ्लिक्स है ट्रेट डेस्क है सभी company आ है मतलब सभी company का वहाँ पर data वहाँ पर generate होता है कि वही कौन से company के पास कितने customers है कौन-कौन स advertising के platforms है और उसमें platform number 1,2,3 वह भी दिया आ है उसमें कि top advertising platforms world में कौन से है top publishers कौन-कौन से है उनके पास customers कौन से है कौन से आटे की company है उनका market share क्या है यह सब data वहाँ पर generate होता है उन्हें जो generate होता है उसमें जो register करते है जैसे publishers है समझो publisher ने register किया उन्हों ने अपनी company का न adcom group digital platform का तो automatic वहाँ पर उतना data generate होता है जिसके कारण यह final conclusion निकल कराता है तो आइए जानते हैं क्या धमाकेदार conclusion बताता हो यह website आप भी जाकर देख सकते हो एड आउट नाम की जो एक website एड एउट डॉट कॉम यह एड सेक्टर के सभी चीजों को यह maintain करती है कि कि किसका market share है कितना platform है मैंने आपको बताया उसका मेरे पास एक पुराना जो है screenshot पड़ा था जो क्यूंकि मैं दो साल से तीन साल से वी सब पुरा से सेव करके रखता हो data तो मैंने पीछे जाकर देखा कि 2021 में जिहां 2021 में ब्राइट कॉम ग्रूप के पास क्या position थी और अभी current की latest की आज की position क्या है आई आपको बताता हूँ 2021 में ब्राइट कॉम ग्रूप के पुब्लिशर्स थे 52,600 जो की अभी बढ़कर हो ग मतलब करीब करीब three times जो है publishers ब्राइट कॉम ग्रूप के बढ़े हैं as per this website उसके बाद में जो है reseller accounts ये जो थे 2021 में सिर्फ 9,700 accounts थे reseller के वो बढ़कर हो गए है 1,13,000 मतलब करीब करीब 1000% से ज्यादा का growth हमें reseller accounts में देखने को मिल रहा है ब्राइट कॉम ग्रूप के ये भी काफी बड़ी बात है total accounts, total accounts 2021 में थे 1,32,000 जो की बढ़कर हो गए है 2,5,000 तो ये भी almost double हो चुके है only in the matter of 2 years तो ये भी काफी positive बात है और बाद में add text score जो है वो 2021 में भी A grade था और अभी भी A grade ही है तो उसमें कोई बदलाव नहीं है क्योंकि A grade जो है topmost है तो website जो grading देती है वो इसाब से top का grade है A grade मिलना मतलब ये भी काफी positive बात है क्योंकि website पर देखते है कि traffic कितने है इनके बास customers कितने आ रहे है क्या हो रहा है तो company का जो goodwill है वो इसाब से maintain हो रहा है उसाब से add youth ने उसको दिया है A grade अब सबसे बड़ी बात market share मार्केट शेल जो था 2021 में ब्राइट कॉम का वो था 5% जो कि अभी बढ़कर हो गया है 14% यहां पे भी हमें 300% के आसपास की जम ब्राइट कॉम रूप के market share में देखने को मिल रही है तो overall यह काफी धमाकेदार update है जो कि हम लोग काफी एक जो मन में डर होता है तो कही न कही एक confidence आता है कि ब्राइट कॉम ग्रूप का काम सब ठीठाक चल रहा है और यह जो website है यह तो भारत की भी नहीं है किसको manage कर सके या कुछ कर सके यह USA की website है तो इस website पर जाकर आप भी चेक कर सकते हो website पर जाहिए ब्राइट कॉम ग्रूप डालिए आपको पूराना डेटा तो नहीं मिलेगा वो मेंने आपको बता दिया है बट लेटेस्ट डेटा आप चेक कर सकते हो ad-a-u-t-s.com ad-auth.com जो कंपनी का नाम है जो एट सेंटर का सब डेटा top publishers, top advertisers, top resellers यह सब maintain करती है इस पर जाकर आप देख सकते है और आशा करते है कि सभी कुछ बॉसरी हो conclusion जो यह picture में climax, जो tragedy है, action है उसका conclusion happy ending हो ऐसा हम लोग आशा करते है अभी तो बहुत कुछ आना बाकी है, updates, picture अभी बाकी है मेरे दोस्त बट अभी picture में जो अच्छी आते हैं तो वो भी बताना जरूरी होता है, tragedy तो हम रोजी सुनते हैं, आशा करते है कि फैला जो hurdle है 18 रुपीज का उसको जल्दी cross कर जाए, फिर 21, 24 और 27 यहां तक जाए, यह काफी factors पर depend करेगा, but friends जितना selling pressure कम रहेगा, उतना ही strong इसमें strongness बना रहेगा उपर जाने का, तो आशा करते हैं कि नास्टा भूक पर जाए share, और यह धमाकेदार update आपको अच्छा लगा होगा, और आपको एक confidence आया होगा, कि अभी bridecom group जिन्दा है, और इसमें अभी भी धम बाकी है, आशा करते हैं कि हम जो सोच रहे हैं, वैसे ही revenue और profits रहे, और कोई भी दिक्कत न है, धै कि अंकि अभर इस हैं कि अंकि छिशा Minute